गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि बहुत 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 ही अच्छे होंगे। आपके अपने YouTube channel Neelam Mishra blog में स्वागत है फ्रेंड्स। और हम भी ठीक ही हैं और देख सकते हैं काफ़ी मॉर्निंग का टाइम है, साढ़े सात बज रहे हैं, लेकिन काफ़ी कोहरा सा छाया हुआ है, बहुत ज़्यादा गलन है और ठंड भी बहुत तेज़ तेज़ वाला है। तो अभी भी मौसम काफ़ी ख़राब है। और चलते हैं सबसे पहले किचन के अंदर। तो झाड़ू का काम तो बहू ने कर दिया है, जो भी होता है घर के अंदर का काम। तो इस ठंड में जैसे भी जो काम हो जा रहा है वैसे ही ठीक ठाक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ठंड है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर हम चढ़ा दिए हैं चाय, क्योंकि वो लग गई है अपने नहाने में। तो फिर हमने कहा चाय चढ़ा देते हैं और कुछ चटपटा सा नाश्ता भी बना देते हैं बच्चों के लिए। तो बस देख सकते हैं इसमें हमने कढ़ाई में पानी गर्म कर लिया, इसमें थोड़ा सा ऑयल भी डाल दिया है और अब इसमें डाल देते हैं ये हमारा चाउमीन है। तो क्योंकि ये जो मैदे का नाश्ता है इसको मैं बनाती नहीं हूँ जल्दी फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत ज़्यादा नुकसान भी करता है ये चाउमीन वगैरह जो होते हैं, मैगी वगैरह नूडल्स, तो जल्दी मैं नहीं बनाती हूँ और बहुत नुकसान भी करते हैं बच्चों को। तो फिर ठंड का मौसम है तो कभी-कभी तो चलता ही है। तो काफ़ी समय बाद यहाँ पर मैं बना रही हूँ आज नूडल्स। तो हमने सोचा बच्चों के पसंद का ही आज मॉर्निंग में नाश्ता बना देते हैं और तब तक बहू भी हमारी आ जाएगी नहाकर पूजा वूजा करने के बाद। तो फिर अब आराम से वो बनाएगी जो भी उसको बनाना होगा। तब तक हम अपना किचन में लग गए हैं। और कुछ करने से क्या होता है कि बैठने से काफ़ी ठंडी लगता है और काम करते रहेंगे तो ठंडी भी कम लगेगा। तो बस यही सोचकर, और यहाँ हमारा मटर भी भून रहा है। बाकी जो भी है कुछ फ्रेंड्स इसका रेसिपी तो नहीं शेयर कर रहे हैं, आप लोगों को पता ही है लहसुन प्याज हमारे घर यूज़ नहीं होता है। तो बस सादे से मिर्ची का ही तड़का दिए हैं और बस इसमें हल्दी मसाला जो भी मुझे अपने तरीके से डालना था डाल दिए हैं। इसमें टमाटर भी डाल देते हैं। टमाटर भूनने के बाद बस वही धनिया पत्ती और हमारा जो नूडल्स था उसको डालने के बाद बस बच्चों को जो भी खट्टी मीठी तीखी चटनी डालकर खाना था बच्चे लोग अपना एंजॉय किए। और मैं आ गई हूँ इस रूम में। तो अभी इस समय तो हम लोगों का रहना इसी रूम में है। तो फिर इसका थोड़ा सा कर लेते हैं झाड़ू वगैरह, क्योंकि मॉर्निंग का टाइम है और मॉर्निंग के इतना इधर उधर करते मैंने सोचा मौसम खुल जाएगा तो अच्छे से झाड़ू वगैरह का काम होगा, ठंड भी नहीं लगेगा। लेकिन मौसम बिल्कुल नहीं खुला फ्रेंड्स और मुझे करना पड़ा इसी ठंड में ये सब काम।
तो ठंड हो या कुछ भी हो, जो काम है उसको तो करना ही पड़ेगा। तो उधर का काम तो बहू करती ही रहती है, लेकिन जो भी गेट के बाहर का काम होता है तो फिर उसको तो मुझे ही करना है। तो हमने कहा झाड़ू लगा लेते हैं पहले, पहला काम झाड़ू ही होता है मॉर्निंग का, लेकिन हमने झाड़ू आज नहीं लगाया था। मौसम के चक्कर में हमने सोचा कि धूप धूप जब अच्छे से हो जाएगा तब हमारा झाड़ू का काम भी हम करेंगे, लेकिन नहीं निकला। और इस टाइम पे बज रहे हैं दस और दस बजे लग रहा है मेरा मॉर्निंग का झाड़ू। तब तक मैं इधर उधर का काम ऐसे ही करती रही, जो भी है चाय पिया हमने दो बार बनाकर, और बच्चों को नाश्ता वगैरह भी बन गए थे। और फिर इसके बाद थोड़ा सा बैठने के बाद तो हमने सोचा आग जला लेते हैं हाथ पैर सेकने के लिए, लेकिन फिर मौसम नहीं खुला तो हम सोचे कि अगर आग के पास बैठेंगे तो सारा दिन का काम हमारा बस पड़ा ही रह जाएगा। तो आग को छोड़ते हैं, लेकिन पहले लग जाते हैं जो काम हमारा बचा है उसमें। तो अब यहाँ देख सकते हैं झाड़ू का काम लग रहा है, क्योंकि मॉर्निंग में काफ़ी ज़्यादा लंबा झाड़ू लगाने का काम होता है फ्रेंड्स। और आप लोग वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा फ्रेंड्स, और वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगेगा तो एक लाइक देकर फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिएगा। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा फ्रेंड्स, याद से भूलिएगा मत। और घंटी को दबाकर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले। ये गांव का विलेज का ब्लॉग देखने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड्स चैनल को। और यहाँ देख सकते हैं सन्नाटा सा रोड भी पड़ा है, सड़क भी खाली खाली सा है। और मैं सड़क के जो दुकान के सामने का अपना झाड़ू का काम था उसको हमने निपटा लिया। और इसके बाद से रास्ता है तो रास्ते का भी बस ऐसे ही काम चलाऊँ, झाड़ू लगा रही हूँ फ्रेंड्स, क्योंकि ठंड काफ़ी ज़्यादा लग रहा है। और इस समय कल से मेरा जो मोटर है वो ख़राब हो चुका है, इसमें क्या प्रॉब्लम आ गया है फ्रेंड्स, लाइट होते हुए भी पानी बाहर से लाना पड़ रहा है दो दिन से। तो फिर अभी तो देखते हैं, मिस्त्री को कॉल किया गया है कब तक आएंगे। और वो सब काम हम निपटा चुके हैं क्योंकि पानी लाकर दे दिए थे, तो बहू को जो भी ज़रूरत होगा अगर पानी रहेगा तो कर लेगी। और यहाँ मैं लग गई हूँ मिट्टी के काम में। और ठंड ही तो अभी बहुत ज़्यादा है फ्रेंड्स, मौसम बिल्कुल भी नहीं खुला है, कोहरा ऐसे ही छाया हुआ है जैसे मॉर्निंग में था। लेकिन जो काम है अगर उसको बंद कर देंगे तो फिर हमारा काम भी ऐसे ही पड़ा रह जाएगा। और दो दिन कल तो पूरे दिन हमारा ऐसे ही निकल गया, बिना किसी काम का ही सासू माँ को लेकर चले गए थे हॉस्पिटल, तो सारा दिन वैसे ही मेरा चला गया। और वहाँ से आने के बाद फिर नहाने खाने के बाद थोड़ा सा झाड़ू दिया था, मेन गेट पे लिपाई पुताई किया। इसके बाद से फिर अपने वीडियो के काम में लग गए, क्योंकि एडिटिंग वगैरह भी करना होता है, आपके आप लोगों के कमेंट कमेंट का रिप्लाई, तो बस इसी सब में मेरा समय चला गया फ्रेंड्स। और लेकिन हमने कहा आज सभी काम पहले अपना मॉर्निंग में निपटा लेते हैं, इसके बाद से फिर नहाने धोने का जो खाना पीना खाने का काम है उसको करेंगे। तो बस लग गए हैं झाड़ू के बाद से तुरंत से।
उसको हम सेट करेंगे, हमें बनाना है। जैसे कि अलमारी जैसे कुछ रखने के लिए जगह नहीं है, कोई भी सामान रखना होता है तो फिर इधर उधर जैसे कि तकिए के नीचे यहाँ वहाँ रखा जाता है, तो इसीलिए मुझे वहाँ छोटा छोटा सा अलमारी तैयार करना है। तो फ़िलहाल में आज हम देखते हैं एक दो अलमारी जो भी तैयार हो जाएगा हो जाएगा, लेकिन एक ही दिन में कोई काम नहीं करेंगे, ठंड भी काफ़ी ज़्यादा है। और मिट्टी को हम अच्छे से सान लिए हैं फ्रेंड्स, वीडियो यहाँ पर बिल्कुल भी हम स्प्रेड नहीं किए हुए हैं। और यहाँ देख सकते हैं ये फटा सा पटरा था, जैसे कि फट गया है पटरा ये, लेकिन इसी पटरे से हमें सेट करना है अलमारी। अलमारी का इसे लुक देना है और काफ़ी अच्छे से अलमारी का फिनिशिंग देना है। अभी फ़िलहाल में एक ही यहाँ लगाए हुए हैं, लेकिन ऐसा ऐसा हम दो तीन खाना का नीचे तक अलमारी बनाते चले जाएंगे धीरे धीरे, और बन जाएगा तो काफ़ी खूबसूरत भी लगेगा। और क्योंकि ये जो हमारा आ, मकान है इसको हम मिट्टी का ही घर का लुक देने वाले हैं। नीचे का फर्श प्लास्टर नहीं हुआ है, बस इसी रूम में ऐसा यही रूम है जिसमें कि नीचे का प्लास्टर नहीं हुआ है, दीवार भी प्लास्टर नहीं हुआ है इसका, और आप लोग देख ही रहे होंगे। तो हमें बहुत ज़्यादा शौक़ है फ्रेंड्स, mitti ka ghar काफ़ी खूबसूरत लगता है मुझे। तो बस इसीलिए मैं इस रूम को मैं अपने बिल्कुल भी प्लास्टर वाला काम नहीं करवाऊंगी। और वीडियो में हमारे कई फ्रेंड्स को पता भी होगा कि इस समय फ़िलहाल में बालू गिट्टी जो भी सारे सामान जो हमारे घर के पीछे काफ़ी पड़े हुए हैं, ऐसे फैले हुए हैं, अभी सफाई भी वहाँ का करना है। तो बालू गिट्टी हर एक चीज़ मौजूद होते हुए भी मुझे मिट्टी का मिट्टी ही अच्छा लग रहा है, मिट्टी का ही काम आ, मुझे ज़्यादा पसंद है फ्रेंड्स। तो हमने कहा कि बस इस रूम को अपने मिट्टी के घर के लुक में चेंज करते हैं, इसको थोड़ा सा मेहनत करेंगे। इस साइड का दीवार हमने मिट्टी का दीवार जैसे मिट्टी का छपाई वगैरह कर दिया है तो तैयार हो चुका है। बस इसको थोड़े थोड़े दूसरे तीसरे साइड का जो दीवार छुटा हुआ है तो इसको भी हम धीरे धीरे करते जाएंगे फ्रेंड्स, क्योंकि अभी तो मौसम काफ़ी ख़राब है, ठंड भी काफ़ी ज़्यादा है। तो फैमिली लोग, मेरा तो क्या है, मेरे माइंड में अगर आ जाता है तो मैं ठंड नहीं देखूंगी, ना तो ठंड देखती हूँ ना बारिश देखती हूँ, बस लग जाती हूँ अपने काम पे। लेकिन फैमिली का भी डर होता है फ्रेंड्स। तो सनी के पापा जो हैं वो भी चिल्लाने लगते हैं और सासू माँ अभी टपक पड़ेंगी तो वो भी बोलती रहती हैं कि ये जो मिट्टी गोबर का काम है इसको करना ज़रूरी नहीं है। तो फिर ठंड ख़त्म हो जाएगा तो जो आएगा समझ में वो करना, लेकिन ठंड लग जाएगा तो फिर तबीयत हो जाएगा ख़राब। तो यही सब बोलती रहती हैं, इसीलिए मैं अभी फ़िलहाल में इस दीवार का छपाई देख सकते हैं, इस साइड का भी नहीं किया है और सामने के साइड का भी है। तो फिर अभी मिट्टी यहाँ पर नहीं लगा रहे हैं दीवार पे, लेकिन ये जो अलमारी का काम है इसको तो हम कंप्लीट कर ही देंगे।
अलमारी हमारा कंप्लीट हो जाएगा तो बस दीवार का मिट्टी का काम है जो जब मौसम थोड़ा सही होएगा, धूप होने लगेगा अच्छे से, तब यहाँ दीवार का भी तैयारी कर देंगे, पूरा मिट्टी जो भी लगाना है हमको, क्योंकि मुझे काफ़ी पसंद है ये मिट्टी का काम, lipai putai और जो भी है। और अक्सर आप लोग देखते हैं हर एक ब्लॉग में कि मैं lipai putai करने का कोशिश हर जगह करती रहती हूँ जहाँ करने लायक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जगह नहीं है फ्रेंड्स। एक यही रूम है जो मेरा अभी फ़िलहाल में नीचे का प्लास्टर नहीं हुआ है, तो इसी रूम में मैं झाड़ू और lipai putai का काम ज़्यादा करती हूँ। और मेरा जो कच्ची रसोई घर है जो खुद के मेहनत से हमने बनाया हुआ है, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा शौक़ था कि हमारा एक छोटा सा जैसे कच्ची रसोई घर हो, जो गांव है विलेज है तो उसी लुक में हमारा घर भी होना चाहिए। थोड़ा बहुत पहले का, जैसे पहले के क्या होता था कि कितना भी वो हो लेकिन एक मिट्टी का घर सबके पास होता था, तो बस वही मैं लुक देना चाहती हूँ। कितना भी घर हो लेकिन एक मिट्टी का घर हमारे पास ज़रूर हो। तो बस अब यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से इस पटरे को हमने, फटा हुआ पटरा था तो हमने कहा फेंकने से अच्छा है कि यूज में ले लेते हैं और इसको हम अच्छे से इस पे मिट्टी वगैरह का लेप करेंगे। और इसको पतला भी था तो इसको चौड़ा भी कर दिए हैं इस अलमारी को, क्योंकि चौड़ा चौड़ा सा इसका खाना रहेगा तो कुछ भी इस पे एडजस्ट भी हो जाएगा, कुछ भी रख सकते हैं। तो थोड़ा जो ये मिट्टी लगाए हैं तो मिट्टी अच्छे से सेट करना है, अभी बैठा देंगे हाथ से तो अच्छे से बैठ जाएगा, और नीचे से भी ऊपर से भी। तो बस अब सूखने के बाद तो एकदम पत्थर जैसा हो जाएगा, हिलने वाला नहीं रहेगा, फिर भी टूटेगा भी नहीं, तो सही रहेगा। क्योंकि हम अपने कच्ची रसोई घर में पहले ही बताए हैं कि mitti ka almari kaise बनाएं, और छोटा-छोटा सा अलमारी बनाए हुए हैं वहाँ, जैसे बर्तन रखने के लिए काफ़ी खूबसूरत तो लगता है, इसमें बर्तन वगैरह अगर लगा देते हैं उस मिट्टी के रसोई घर में तो। और अगर देखना चाहते हैं तो उस वीडियो को आप जाकर देख सकते हैं। और यहाँ पर हम अभी इस अलमारी को तैयार कर रहे हैं, अभी तो ये फर्स्ट है, सबसे ऊपर वाला हम तैयार कर रहे हैं। और इसके नीचे नीचे हमको दो तीन खाना तैयार करना है ताकि देखने में सामने है और खूबसूरत भी लगे। और ये पूरे दीवार पर मिट्टी का ही छपाई करेंगे, इस पे प्लास्टर बिल्कुल नहीं करवाएंगे, क्योंकि ज़िंदगी में क्या है, जो अपने अंदर चॉइस हो, जो इच्छा हो उसको पूरा कर लेना चाहिए। और अपना चॉइस भी वही हो जो हमारा चॉइस अच्छा हो, हमारे बड़ों को उससे बिल्कुल भी कोई तकलीफ़ ना पहुंचे, हमारे बड़े बिल्कुल भी मायूस ना हों और हमारे परिवार, हमारे फैमिली भी खुश रहें और हम भी खुश रहें। तो बस वही है, किसी को कोई एतराज़ नहीं था इस रूम में, जैसे मैं मिट्टी लगा रही हूँ या ये, ये कर रही हूँ, इससे कोई किसी को कुछ भी प्रॉब्लम नहीं है, सब अपना ही है, जो जिसका मन है खुश है, जे जैसे रहना चाहता है रह सकता है। लेकिन जैसे कि अब ये ठंड पड़ रहा है और इस ठंड में अगर मिट्टी का काम करेंगे तो उससे सभी सभी को तकलीफ़ है। तो बस इसीलिए हम थोड़ा सा यहाँ का छपाई वाला काम बंद कर दे रहे हैं इस टाइम पे, क्योंकि हमारी फैमिली को इस समय ये सब मिट्टी का जो छपाई कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, उससे बहुत ज़्यादा उनको तकलीफ़ हो रहा है कि ठंड लग जाएगा, बीमार पड़ जाएंगे। तो बस इसीलिए फ्रेंड्स, और यहाँ मैं बता रही हूँ सनी के पापा सामने बैठे हैं कि दो तीन खाना नीचे तक लगाते जाएंगे। और उस साइड का तो हमको बड़ा अलमारी बनाना है फ्रेंड्स, लेकिन ये जो लगा रहे हैं ये ऐसे जैसे ये भी ऐसे ही पटरा छोटा सा पड़ा था, ऐसे इधर उधर फेंका पड़ा रहता है, तो बस इसको भी हमने कहा यूज में ले लेते हैं। और इस पे रखेंगे कुछ छोटे छोटे सामान, जैसे कि जो भी हो स्प्रे हो गया या कुछ भी, क्योंकि सनी के पापा ज़्यादातर इसी रूम में रहते हैं। और ये हमारा कच्चा रूम के लुक में हो जाएगा, कच्चा घर हो जाएगा, तो फिर इसमें कोई तो अलमारी होना चाहिए। तो बस इसीलिए हमने कहा बस छोटा छोटा जो भी सामान होगा इस पे रखने के लिए हम बना देते हैं, देखने में भी काफ़ी खूबसूरत सा लगेगा। और क्योंकि घर है कच्चा, ये दिखेगा तो फिर लुक भी वैसा ही दिखना चाहिए, अलमारी भी मिट्टी का ही दिखना चाहिए। तो mitti ka almari kaise banate hain फ्रेंड्स, देख सकते हैं काफ़ी आसानी से बनते जा रहा है और देखने में भी काफ़ी प्यारा प्यारा सा लग रहा है। चाहे जितने चाहे हम दो तीन खाना सब बना सकते हैं, डिज़ाइन देते हुए भी बना सकते हैं। और पहले भी हमने आप लोगों को दिखा दिया है कि बिना किसी सपोर्ट के mitti ka almari kaise बनाएं। तो फिर क्योंकि काफ़ी अच्छा लगता है, जो मिट्टी का काम है मुझे काफ़ी पसंद है। और देख सकते हैं इस कड़कड़ाती ठंड में भी मुझे बिल्कुल भी जैसे वो नहीं लगता है कि ठंड लग रहा है, मिट्टी में हाथ ना लगाएं, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है। मैं सोचती हूँ कि अपना जैसे शॉल तो ओढ़ी हूँ, स्वेटर भी पहन लेते हैं तो ठंड कहाँ से लगेगा, काम तो हम घर के अंदर ही कर रहे हैं। और देख सकते हैं इतना प्यारा सा इसका फिनिशिंग आ, आकर तैयार हो चुका है और काफ़ी अच्छे से इस पे जो भी चाहे हम इस सामान छोटे मोटे रख सकते हैं, या नहीं सामान रखना है तो छोटे मोटे जैसे गुलदस्ते वगैरह भी यहाँ हम रख सकते हैं। तो काफ़ी प्यारा देख सकते हैं फ्रेंड्स, दोपहर के बज गए हैं बारह और अभी भी मेरा काम चल रहा है मॉर्निंग से ही, जो भी है सारा काम अभी फिनिश नहीं हुआ है, क्योंकि जो अलमारी का काम है मिट्टी का हमने कर दिया है, लेकिन अभी उसमें हमको मिट्टी भिगाना है बाल्टी में, बिल्कुल भी मिट्टी नहीं है तो मिट्टी निकालेंगे तब भिगाएंगे। और इस टाइम पे बारह बज रहा है, लेकिन मौसम का हाल आप लोग देख सकते हैं, अभी भी कोहरा अच्छे से छटा नहीं है और काफ़ी ज़्यादा ठंड है। तो फिर चलते हैं, टाइम भी दिखा देते हैं आप लोगों को। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर बारह बज के पाँच मिनट हो चुका है और मौसम का हाल वैसा ही है, देख सकते हैं काफ़ी ठंड है, बहुत ज़्यादा ठंड है और काम तो जो है उसको करना ही पड़ेगा। तो मैं चली आई थी इधर दुकान के साइड और इधर का भी साफ़ सफाई हमने कर दिया है और अलमारी भी मेरा तैयार है, देख सकते हैं छोटा सा हमने कुछ छोटे छोटे सामान रखने के लिए इसको तैयार किया है।
और ये वाली अलमारी भी। आज का वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो फ्रेंड्स तो एक लाइक देकर फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर भी कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, घंटी को दबाकर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले। तो यही पे करते हैं आज का ब्लॉग एंड और मिलते हैं फिर किसी अच्छे से प्यारे से ब्लॉग के साथ कल। तब तक के लिए बाय बाय। वीडियो देखने के लिए थैंक यू फ्रेंड्स।